बाबा नीम करोली उत्सब को सफल बनाने के लिए बाबा नीम करोली भक्त समीती की एक बैठक समराथ अशोक नगर बालाजी सिमेंट इस्टोर पर आयोजित की गई जिसमें आगामे 31 जनवरी और एक फरवरी को होने वाले कारेक्रम को सफल बनाने के लिए विभिन प्रस्ताव और सुझाव रखे गए इस अफसर पर बैठक की एद्धिक्षता डॉक्टर संदीप राज के द्वारा की गई और बैठक का संचालन अनिल शर्मा के द्वारा किया गया बैठक में सभी ने अपने विचार प्रस्तुत करते हुए कहा कि बाबा नीम करोली इसमिर्थी उत्सब में सभी को तन मन के साथ कारेक्रम में भाग लेना है और कारेक्रम को सफल बनाना है इस अफसार पर बताया गया कि कारेक्रम के अति विशिष्ट सहयोग में प्रोफेसर हरवन्ष दिक्षित, डॉक्टर विशिष गुपता, वी के मलिक, डॉक्टर अजय पंथ, डॉक्टर संदीप, राज के अलावा और भी शहर के गणमान्यों का सहयोग मिल रहा है इस अफसार पर बताया गया कि कारेक्रम के मुख्यातिती, डॉक्टर जैपाल सिंग व्यस्त, एमल सी, राजा चंदरविजय सिंग, पूर सांसद, लोकसभा मुरादबाद, राजीव चन्ना, पूर विधाक मुरादबाद, मंजुर कुमार जोशी, आईएस, सेवानी व्रत कारेक्रम में मुख्यातिती होकर कारेक्रम की शोभा बढ़ाएंगे, इस अफसार पर सभी ने कहा कि कारेक्रम को सफल बनाने के लिए जीजान से महनत करने होगी, इस अफसार पर बैठक में डुक्टर संजीव राज, अंकुर पंडे, राजेंदर अगरवाल, शैलेंदर प भंडारा तथा जो सुंदर कांड है उसके विशे में वारता करी, भंडारे की तिथी 31 जन्वरी और जागरन की एक फरवरी टे करी गई है, इसका स्थान बालाजी सिमेंट स्टोर साही अस्पताल के सामने समराट अशोक नगर दिल्ली रोड मुरादाबाद में टे गिया ग संबंदित जित्ते भी विचार विमश, सुझाव जो आए उस पे नजर डाली गई तथा आगे कि क्या प्लैनिंग करी जाएगी उसके विशे में भी वारता करी गई इसमें मौझूद डॉक्टर संदी प्राज, अंकुर पाने जी, निहाल यादव, राजिंदर अगरवाल, शेरेंदर प्रकाश, विकास पाठक, ललित ककड, सुनील अरोरा, नितिन गुपता, योगेश त्यागी, जैदेव यादव, अमेज जी, तथा गुपता जी, इसमे राकेश गुपता जी, नितिन गुपता जी मौझूद रहें, इस बार क्या कुछ नया करने की प्रेवाल, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, ये तीसरी बार, ये बाबा का जागरण, तथा सुन्दर कांट, बंडारा हो रहा है, पिछली बार, जो द्वितियर बार जब कर जादा लोगों को जुनने की संभावना है, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, कि फेस्बुक, मार्क जुकरबर्ग के गुरू भी यही हैं, तथा आईफोन के जो स्टीव जॉब्स थे, उनके भी गुरी, बाबा नियम करोरी, बाबा ही रहें, और अलग अलग आश्रम से, विरिंदावन से, और मतरा से, और कैची धाम से, काफी लोग आने की अपिक्षा रखते हैं इस बार, इस बार का जो आयोजन है, पिछली बार से कहीं जादा बड़ा, अधिक और संपूर रहेगा,